तो मैं रिकॉर्डिंग लेक्चर की इस वजह से कर रहा हूँ ताकि आपको पार्ट्स के अंदर चीज़ें पता चल जाएं। हम ऑटोमेट पूरे का पूरा स्क्रिप्ट शॉर्ट रीड्स का इस तरीके से करते हैं। I know कि ये आपने पहले किया है अगेन, लेकिन अगर यही काम आपने मल्टीपल फाइल्स पे करना हो so it would be easier for you. अब हम दूसरा काम करने लगे हैं। मैं इसको कॉपी करता हूँ यहाँ से, कॉपी करने के बाद यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ and then I will see कि ये जी मेरा zero two and long reads की बात होने लगी, long reads cleaning and correction so on so forth, क्योंकि hybrid असेंबली हम कर रहे हैं। एक बात याद रखें, अक्सर औकात आपको पता नहीं होता कि आपका इन्वायरमेंट कौन सा एक्टिवेटेड है या नहीं, तो आप हमेशा एक काम करें कि अपने इन्वायरमेंट को ज़रूर मेंशन करें। यहाँ पे माम्बा एक्टिवेट, जो मेरा इन्वायरमेंट है मैं यहीं से उसका लिंक लेता हूँ, this one, control shift C, वापस जाके यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ और एंड पे मैं लिखूंगा माम्बा टी एक्टिवेट, ताकि जो मेरा माम्बा एक्टिवेट हुआ है वहीं से एंड तक चला जाए। अगला काम आपने ये करना है, इसी का आपने पाथ भी देना है। ऑब्वियसली आपका जो स्क्रिप्ट है पड़ा उस पाथ पे है, तो it's fine, you don't need to do that path. क्यों? क्योंकि आपका स्क्रिप्ट ऑलरेडी अगर यहाँ पे पड़ा हुआ है ना, तो वो यहीं से आगे पाथ अपना ले रहा है, ये उसका पाथ है स्क्रिप्ट का, ठीक है। तो अगर यहाँ पे आपका पाथ पड़ा हुआ है, you don't need to do C D path and so on and so forth, otherwise आपको ये पाथ यहाँ पे देना पड़ेगा। सो हमारा पहला काम हो गया। अब दूसरा काम हमने करना है माम्बा एक्टिवेट जीरो टू। अगर मैं अपने स्क्रिप्ट पे जाऊं तो मैंने दूसरा जो स्क्रिप्ट इंस्टॉल किया था that was this one zero two long Q C. मैं इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे इसको पेस्ट करता हूँ, एंटर। ये मेरे पास लॉन्ग क्यूसी का दूसरा स्क्रिप्ट आ गया, ठीक है। मेरे पास एक्टिवेट हो गया वो environment. Now I will write that directly here, मैं इसको बंद कर देता हूँ। I will write that directly here, Mamba activate. तो अगर आपका वो फोल्डर एक्टिवेट ना भी हुआ हो तो आप उस पर काम कर सकेंगे। जस्ट अ मिनट, ये हमारे पास एक्टिवेट हो गया environment. Now we have to run दो चीजें, पहली आपकी फिल्ट लॉन्ग, और ऑब्वियसली जो आपकी जीनोमिक गाइड है उसके अंदर भी यही बात बताई गई है कि अगर आपने hybrid असेंबली करनी है तो आप लॉन्ग रीड क्यूसी जो है वो सिर्फ एक फिल्ट लॉन्ग के थ्रू आप कर सकते हैं। So you don't need to do, for example अगर मैं unicycler short read assembly long read QC, ये आप सिर्फ ये वाला कमांड रन करें, that's enough, ठीक है। ये वाली कमांड अगर आप रन करें तो वो कहते हैं कि ये इनफ है। तो मैं यहीं पे स्क्रिप्ट के अंदर ये वाली कमांड ऐड करता हूँ, फिल्ट लॉन्ग माइनस माइनस जो लेंथ है आपकी थाउजेंड आप रख दें, minus minus keep percentage, ninety five percent quality reads आपने रखने हैं, बाकी सारे रिमूव कर दें, ठीक है। और बाकी एक और उन्होंने एग्जाम्पल दी होती है कि आप फाइव हंड्रेड मिलियन जो हैं या फाइव हंड्रेड मिलियन के करीब बेस पेयर्स को रखते हैं, बाकी रिमूव कर देते हैं। वो तब होता है जब आपकी क्वालिटी बहुत बड़ी हो, यानी कि आपके पास बहुत बड़ा पैरामीटर हो या बहुत बड़ी रीड लेंथ हो लॉन्ग क्यूसी की।
तो जाहिर बात है ये तो हमने क्लीनिंग का प्रोसेस देखना है ना यहाँ पे। What about the quality, QC जिसे बोलते हैं। क्यूसी के लिए आपको नैनो प्लॉट रन पड़-, रन करना पड़ेगा, क्यूसी के लिए नैनो प्लॉट रन करना पड़ेगा। उसके लिए अगर मैं नैनो प्लॉट पे डायरेक्टली जाऊं तो ये इसकी गिटहब है, बहुत आसान सा इसका स्क्रिप्ट है, आई विल शो यू। यहाँ पे अगर आप इसको इंस्टॉल कर लें, वी ऑलरेडी डिड दैट, मैंने आपको स्क्रिप्ट भेज दिया हुआ है। So, uh, what we are going to do, ये है जी आपका नैनो प्लॉट। एग्जाम्पल यूजेज इसकी ये है, हमने क्योंकि इसको रन करना है हमारी सिर्फ और सिर्फ, अ, अ, जो फास्ट क्यू फाइल है उसके ऊपर, और हमारे पास एक ही रीड है फास्ट क्यू का, हमने उसके ऊपर रन करना है and then we need to define कि हमारा रीड कौन सा है। तो हम नैनो प्लॉट माइनस टी और इस तरीके से हम इसको रन करेंगे। Fast one G Z, fast Q G Z, अगर आपके पास दो हैं, अगर एक है तो एक पे कर देंगे। सो, ये आप पे डिपेंड करता है कि आपने किस तरीके से इसको यूटिलाइज करना है। Otherwise we can write it here again, use nano plot to check the quality of nanopore. मैं यहाँ पे नैनोपोर लिखूंगा, long reads, give me a script with multiple threads. मुझे पता है कुछ चीज़ों का तो मैं उस हिसाब से लिख रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सिंपली एक स्क्रिप्ट आ जाना है कि ये नैनो प्लॉट का फोल्डर बना लें और यहाँ पे नैनो प्लॉट फास्ट क्यू फाइल, यहाँ पे फाइल दे दें जो उनके अंदर पड़ी हुई है, एंड देन थ्रेड आप यूज करेंगे सारे के सारे, and then so on and so forth, आपका ये पूरे का पूरा स्क्रिप्ट बन जाएगा। हमारे पास बिन बैश ऑलरेडी लिखा हुआ है, so we don't need to write that. मैं यहाँ से इतना स्क्रिप्ट कॉपी करता हूँ, सही है। स्क्रिप्ट कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे जाता हूँ, क्यूसी के अंदर इसको पेस्ट करता हूँ। तो ये क्या करेगा, नैनो प्लॉट का ऑलरेडी एक फोल्डर बनाएगा, but I need that folder inside long reads यहाँ पे। सो मैं पहले लॉन्ग रीड्स का पाथ दूंगा यहाँ पे, लॉन्ग अंडरस्कोर रीड्स। तो यहाँ पे डायरेक्टली मैं लिखता हूँ like this, long underscore reads and then forward slash, ये हमारे पास इसका पाथ बन गया। अब एक और चीज, अगर आपके पास ये ऑलरेडी लिखा आ रहा है इट्स फाइन, अगर नहीं भी लिखा आ रहा है तो फिर भी ये नैनो प्लॉट का बन जाएगा। तो अगर आपने फॉरवर्ड स्लैश लगानी है, doesn't make any problem here. तो डायरेक्टरी अगर हमने पहले ही डायरेक्टरी का बताया, so it's kind of redundant as well. For loop हम क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि सारी की सारी फाइल जो उस फोल्डर में पड़ी हैं वो जीजी की हैं तो जीजी लिखेंगे, नहीं जीजी की तो जीजी नहीं लिखेंगे, ठीक है। तो आपने यहाँ पे वो वाली एक्सटेंशन देनी है। नाउ आई नो कि फास्ट क्यू फाइल है, क्योंकि हमने जीजी ऑलरेडी बता दिया, तो फास्ट क्यू डॉट जीजी है ना, तो इस वजह से फास्ट क्यू लिखेंगे। फाइल हमने दे दी, इसका मतलब ये है कि इसके अंदर जितनी फाइल्स हैं सभी पे रन करेगा, थ्रेड्स हमारे जितने भी नंबर ऑफ कोर्स हैं उस पर आ जाएगा। एन पी आर ओ सी, अब N P R O C क्या है देखिएगा।
मेरे बारह कोर्स हैं मेरे पास, थ्रेड्स जिन्हें बोलते हैं। तो ये कमांड है लिनक्स की जो आपको बताती है कि आपके नंबर ऑफ थ्रेड्स कितने हैं। अगर मेरा हेक्सा कोर सिस्टम है ना, तो उसके अंदर नंबर ऑफ थ्रेड्स मेरे पास ट्वेल्व होंगे, six multiplied by two, double threaded system है। तो हम यही यूज कर रहे हैं यहाँ पे कि number N N P R O C command से ले लो जितने भी उसके हैं यहाँ पे, ठीक है। And then you will have an output directory जो हमने ऑलरेडी यहाँ पे बता दी हुई है, ठीक है। मैं इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देता हूँ। अब नैनो प्लॉट के अंदर इसके सारे प्लॉट्स आ जाएंगे, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे कहूँ I also want to mention that I have nanopore sequences. अब उसने फौरन से आपको ना एक नया स्क्रिप्ट यहाँ पे दे देना, nano plot fast Q C, clean wrong reads, fast Q, threads आ गए, आउटपुट डायरेक्टरी आ गई। Let me see, I don't believe in this one. Nano plot minus h, okay nano, ये देखा आपने, ये केस सेंसिटिव हो गया यहाँ पे आके सीन। ओके, हम अब यहाँ से खुद बनाते हैं अपना स्क्रिप्ट थोड़ा सा। नैनो प्लॉट हमने ले लिया, हमने यहाँ पे थ्रेड्स भी दे दिए, हमने वर्बोस नहीं दिया, write a message in so terminal, we don't want to write the message, stored and extracted, tab separated file, no, output directory हमने दे दी है, प्रीफिक्स कोई नहीं दिया, इट्स फाइन, जो हमारा फाइल का नेम है वही ले ले, मैक्सिमम लेंथ भी नहीं दी, percent equal and run time bar code, option for customizing the plot created. Format आप बता सकते हैं कि कौन सी फॉर्मेट आपने रखनी है प्लॉट्स की। सो यूजुअली ये जो डिफ़ॉल्ट प्लॉट है वो एच टी एम एल का बनता है, तो यहाँ पे हमारे पास फॉर्मेट का कोई चक्कर नहीं है, आप यहाँ पे बता सकते हैं फॉर्मेट को। अगर मैं यहाँ पे बताना चाहूँ सो आई विल राइट कि जो प्लॉट्स बने ना वो मेरे पास माइनस एफ करने के बाद मैं पी एन जी लिख देता हूँ, माइनस एफ पी एन जी, ठीक है। तो ये मेरे फॉर्मेट आ गए कि प्लॉट कौन से बनेंगे। यहाँ से पी एन जी मैंने लिख दिया है क्योंकि that's a nice file to see. आप फिर हेक्स डॉट या जो भी आपने प्लॉट चाहिए आप वो भी बना सकते हैं। तो माइनस माइनस प्लॉट अगर आप लिखेंगे तो वो आप वहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो यूजुअली आई वर्क विद आपका जो है डॉट प्लॉट। डॉट प्लॉट क्यों है मैं आपको वो भी दिखाता हूँ कि उसके अंदर फिर डॉट्स आ जाते हैं, लेगेसी भी आप उसमें यूज़ कर सकते हैं। There are many things, let's see, just a minute.
असल में मैं एक फ्री वर्जन सॉफ्टवेयर का यूज़ कर रहा हूँ जिसके अंदर प्रॉब्लम्स आती रहती हैं। स्क्रीन अब नज़र आ रही? ठीक है। अच्छा, मैं ये प्लॉट्स की बात बता रहा था कि मैं यहाँ पे प्लॉट्स जो है वो अपने बता देता हूँ। मैं डॉट प्लॉट यहाँ पे रखता हूँ, for example minus minus plot dot, ठीक है। तो ये स्क्रिप्ट ऐसे जनरेट होता है। इनपुट फास्टा फाइल हमने बता दी है। Summary file data is one or more summary file generated by Albacore और Guppy. Bam, I think we are fine. Okay, let's run this now. मैंने थ्रेड इसलिए ज्यादा रखे हैं कि जब आपके पास फाइल ज्यादा होंगी तो प्रॉब्लम बनेगी, ठीक है। सो वी नो कि हमारी फाइल के ऊपर रन करके क्वालिटी पैरामीटर वहां पे नैनो प्लॉट के अंदर सेव हो जाएगा। So this is our code for nano plot QC का। अब हमने क्लीनिंग का बनाना है, तो फिल्ट लॉन्ग माइनस माइनस जो भी हमने यहाँ पे लिखा और इनपुट फाइल हमने दे दी dot fast Q dot G जी। हम ये क्या देंगे फाइल, हम यहाँ से जितनी भी हमारी फाइल्स हैं इसी को मैं कॉपी करता हूँ और इन्हीं के ऊपर सभी के ऊपर आप ये वाली लगा दो, ठीक है। और ऑब्वियसली अगर मैं ऐसे एस्टेरिक लगा रहा हूँ तो उनकी फाइल भी उसी के अंदर सेव होनी चाहिए। तो हमें बेहतर ये होगा कि हम इसका एक फॉर लूप क्रिएट कर लें। क्यों? क्योंकि अगर मैं मल्टीपल फाइल को लगाऊंगा तो एंड पे मेरे पास एक ही फाइल आएगी अदरवाइज। ये पाइप का मतलब होता है कि जितनी भी इस साइड पे इंफॉर्मेशन रन करो उसके बाद जो आपकी आउटपुट है उसको कंप्रेस करो एंड then उसको फाइल के अंदर राइट डाउन कर दो। इसका मतलब है फाइल में राइट डाउन करना, इसका मतलब है लेफ्ट साइड वाली इंफॉर्मेशन को पहले फिनिश करो, उस पर राइट वाली लगाओ। पाइप ऑपरेटर का ये मतलब है। और मैं इसको क्लीनिंग को फॉर लूप के अंदर लेके जाता हूँ। Please make a for loop for this to be used on multiple files. ये मैं इसलिए आपको ये चीज़ें दिखा रहा हूँ कि अक्सर औकात ना बंदे को लग रहा होता है कि यार ये जो हम काम कर रहे हैं ये किस तरीके से मैनेजेबल होगा अगर मल्टीपल फाइल्स हों, ठीक है। अब यहाँ पे मुझे पता है गलती है, यहाँ पे लॉन्ग फास्ट क्यूसी का मतलब ये है कि जो भी फाइल आएगी वो लॉन्ग फास्ट क्यू जी जी में हो जाएगी, but we need to also add the script here, इसके ऊपर भी हमने लगाना है। Also change the output for each file in the previous script.
Hopefully now it will work fine. Yes, now it's fine. अब ये स्क्रिप्ट का मज़ा है, मैं इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे फिल्ट लॉन्ग के नीचे पेस्ट करूंगा ताकि अगर कोई चेंज करनी पड़े वी कैन डू दैट। अब यहाँ पे क्या हो रहा है क्लीनिंग में, for file in this folder, जितनी भी इस फोल्डर के अंदर फाइल्स हैं उनको लो, फिर use filt long, filt long use करो, मिनिमम लेंथ थाउजेंड है, की परसेंटेज हमने वही बता दी, डॉलर साइन फाइल यानी कि हर फाइल के ऊपर ये सब कुछ रन करो, ठीक है, और उसी को जीजिप करो और उसको सेव करो क्लीन लॉन्ग रीड्स के अंदर। हर फाइल का बेस नेम ले लो, बेस नेम कौन सा नेम है, इस चीजों से पहले वाला नाम, उसको लो, साथ में dot fast Q dot G Z लगा दो, underscore filter dot fast Q dot G Z, ठीक है। अब हो क्या रहा है, हम ये वाला dot fast Q dot G Z अगर रिमूव कर देंगे तो सिर्फ एक ही dot fast Q dot G Z आएगा हमारे पास, समझ रहे हैं बात को? तो मैं इसको रिमूव कर देता हूँ। So this is, this doesn't make sense अगर दो दो fast Q dot G Z आ जाए, ठीक है। अब ये फाइल सेव कहाँ पे हो रही है, क्लीन लॉन्ग रीड्स के अंदर। So obviously we need to make this folder as well if it's not there, ये वाला क्लीन लॉन्ग रीड्स। तो हम यहाँ पे इससे पहले यहाँ पे मैं एक फोल्डर एम के डी आई आर के तौर पे बना देता हूँ, ये वाला माइनस पी लिखूंगा तो ये पेरेंट है, इसका मतलब, मतलब इस जगह पे इसके फोल्डर को बना दो। So here we go for this script. ये हमारे पास फिल्ट लॉन्ग का हो गया। अब हमने क्या करना है, दोबारा से क्यूसी दोबारा लगानी है, ठीक है, क्यूसी आफ्टर। ऑब्वियसली जो हमने नैनो प्लॉट यहाँ पे किया था ये था बिफोर, तो मैं इसको करूंगा zero one nano plot underscore before. समझ रहे हैं ना बात जो हमने लास्ट टाइम की थी। मैं इसको कॉपी करता हूं और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, सॉरी ये पूरे पाथ को ही कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी पेस्ट, ये यहाँ पे आ गया हमारे पास नैनो प्लॉट बिफोर, और मैं यहीं पे M K D I R copy करता हूँ और क्यू सी आफ्टर के ऊपर ये पूरे का पूरा स्क्रिप्ट में लिख देता हूँ ताकि मेरे पास यहाँ पे जीरो टू आ जाए नैनो प्लॉट आफ्टर, और यहाँ पे भी नैनो प्लॉट आफ्टर, यहाँ पे भी मेरे पास जीरो टू। एक और चीज चेंज हमने करनी है, वो क्या है, लॉन्ग रीड्स पे नहीं हमने अब जाना, हमने अब जाना है क्लीन लॉन्ग रीड्स के ऊपर, ये क्योंकि हम यहाँ पे क्लीन लॉन्ग रीड्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। हमने फाइल्स लेनी है लॉन्ग रीड्स के अंदर, कॉपी यहाँ पे, मतलब क्लीन लॉन्ग रीड से फाइल लो और ये सारी फाइल्स लेने के बाद उन्हें नैनो प्लॉट आफ्टर के अंदर हमें रिपोर्ट दे दो। लो जनाब, ये हमारा स्क्रिप्ट तकरीबन रेडी है। मैं चेक करता हूँ इसकी माम्बा डीएक्टिवेट करना है हमने एंड पे, क्योंकि स्टार्ट में हमने एक्टिवेट किया था हियर, तो मेरे सारे सॉफ्टवेयर उसके अंदर ऑलरेडी इंस्टॉल हैं। अब आप मुझे बताएं जो पिछला काम कर रही है क्या उसको रिमूव कर दें? नहीं, उसको यहाँ से पकड़ के इतना, ये लाइनें लगाने का ये फायदा हमें पता है, इसको कमेंट आउट कर देंगे तो ये रन नहीं करेगा। कंट्रोल एंड फॉरवर्ड स्लैश, मैं इसको सेव करता हूँ कमेंट आउट करने के बाद। Now I have everything which is needed for quality. अगर कोई गलती हुई वी कैन चेक दैट। मैं यहाँ पे इसे अब रन करने लगा हूँ। एल एस, मेरे पास ये फाइल है जी असेंबलर की, तो मैं इसको ही रन करता हूँ लाइक दिस। लेट्स सी ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। अगर काम कर रहा है बिल्कुल, नैनो प्लॉट बिफोर आ रहा है हमारे पास, ये इसकी रिपोर्ट बन रही है आहिस्ता आहिस्ता। आई नो कि उसने मुझे ये यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट दिया है कि आप पहले इसको एक्टिवेट करें। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे माम्बा लिखना स्टार्ट कर दिया, माम्बा एक्टिवेट दिस थिंग, ठीक है। सो अगर आप सेपरेट कर लेंगे तो वो एरर नहीं आएगी जैसे हमने लास्ट टाइम किया था। तो ये लॉन्ग रीड हमारे चेक करें, ये ऑटोमेटिक सारा के सारा प्रोसीजर हो रहा है। We just need to write once. और अगर आपके पास 26 फाइल भी होती, it would have done in the same way. ये नैनो प्लॉट की बिफोर रिपोर्ट्स हैं, ये आपके प्लॉट आ गए हैं और ये पब्लिकेशन रेडी प्लॉट्स हैं बाय द वे। आप दिखा सकते हैं कि हमारे पास एवरेज रीड क्वालिटी कितनी थी, ये हमारे पास नॉन वेट हिस्टोग्राम कितना है, फिर there are many other parameter जो ऑटोमेटिकली बन रहे हैं। ये हमने पीएनजी का बोला था ना, लेकिन हमारे पास जो ऑलरेडी क्वालिटी है एचटीएमएल के अंदर भी मौजूद है। अगर मैं इसको ओपन करूं तो ये आपके पास रीड की क्वालिटी ऐसे भी देगी एचटीएमएल के प्लॉट्स, ठीक है। और otherwise you can also see this final report, ये आपकी फाइनल रिपोर्ट है। मीन रीड लेंथ आपकी इतनी है कि आपका एक रीड जो है वो सत्तावन या पांच हजार बेस पेयर्स पे है मोहित, एक रीड कहाँ पे डेढ़ सौ, कहाँ पे पांच हजार, that's why it's long read. समझ आई बात की? बेस पेयर्स कितने हैं? अच्छा, क्वालिटी कितनी है? इतनी है। मीडियन रीड लेंथ आपकी इतनी है, मीडियन रीड लेंथ मतलब दो हजार नौ सौ समथिंग, ठीक है। नंबर ऑफ रीड्स कितने हैं? बहत्तर हजार। अब number of reads multiplied by mean read, this is your total number of base pairs.
Number of reads, reads का मतलब है कितने चंक्स आपने रीड किए हैं और हर रीड के अंदर कितने बेस पेयर हैं। हमारे पास एवरेज आ रहा है सत्तावन सौ। अगर बहत्तर को सत्तावन के साथ हम मल्टीप्लाई करेंगे ये वाली चीज को, बहत्तर दो सौ तीन, फॉर एग्जाम्पल ये मेरे पास अगर मैं कैलकुलेटर निकालूं तो सत्तावन eighty nine point seven multiplied by seven two two zero three, ये टोटल कोई एक दो तीन चार पाँच छः चार सौ अठारह मिलियन रीड्स हैं, चार सौ अठारह मिलियन। अब आपको यहाँ पे कवरेज कैलकुलेट करने का मैं तरीका बताने लगा हूँ। ये हो गया जनाब आपका, जितनी देर वो काम चल रहा है मैं यहाँ पे read how to calculate read coverage या डेप्थ जो होती है, हम स्टार्ट में सीक्वेंसिंग में कहते थे ना रीड डेप्थ किसकी कितनी है। हमारे मीन रीड यहाँ पे हम देखते हैं कि जी मीन रीड लेंथ कितनी है, ठीक है, mean read length multiplied by, मेरी स्क्रीन फिर से स्टक हो गई है, just give me one second. Mean read length multiplied by आपका नंबर ऑफ रीड्स, तो वो आपके पास आ जाती है रीड डेप्थ जो 418 मिलियन है। ये आपके टोटल बेस पेयर्स हैं और आपका जीनोम कितना बड़ा है, वो है 5 मिलियन बेस पेयर्स का। तो 418 डिवाइडेड बाय 5 कितना होता है, तकरीबन 90 प्लस। तो ये 90x आपकी रीड कवरेज है। रीड कवरेज इस तरीके से कैलकुलेट होती है, जो स्टार्ट में हम बार बार जिक्र कर रहे थे ना, कितना डीप रखना है चीज़ों को, कितना पैसे खर्चने हैं, उसकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे आपके पास है जनाब बावन समथिंग थी, मैं दोबारा से वहां पे देख लेता हूँ, सत्तावन उनासी उनानवे बहत्तर दो सौ तीन, सत्तावन उनानवे मल्टीप्लाइड बाय बहत्तर दो सौ तीन, ये इक्वल टू होता है चार सौ अठारह somehow million base pairs के, ठीक है। और अगर डिवाइडेड बाय आपका जीनोम साइज 5.2 या 5 है तो ये रीड हुई तकरीबन 90x रीड डेप्थ है ये। इस तरीके से आप रीड डेप्थ कैलकुलेट करते हैं, and this is a rough idea, ठीक है। समझ आ गई बात की? कोई इसमें बड़ी साइंस नहीं है, it's really easy to install.
um, to check. Meanwhile आपके जनाब बिफोर एंड आफ्टर के क्वालिटी के प्लॉट बन गए। मैं यहाँ पे इसको ओपन करता हूँ, ये आफ्टर वाला है, ये बिफोर वाला है। तो आफ्टर वाले में आपका मीन रीड लेंथ कितनी होगी है, सेवन नाइन, और यहाँ पे नंबर ऑफ रीड्स पचास पे आ गए हैं बहत्तर से। So a lot of things have been already cut down, और वो नाइन्टी फाइव परसेंट हमने रिटेन किया, फाइव परसेंट हमने निकाला है। तो क्वालिटी भी अच्छी होगी हर किसी की। मीन रीड क्वालिटी हमारे पास एट पॉइंट सिक्स है, यहाँ पे एट पॉइंट थ्री थी। So the quality is also increased. जो मीडियन है हमारा यहाँ पे था कम टू नाइन समथिंग, यहाँ पे फोर सेवन है। अब नंबर ऑफ रीड्स हमारे पास आगे, रीड लेंथ एन फिफ्टी नंबर होते हैं, स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होती है, टोटल बेस क्या होता है, and there are many other cut offs जो अगर आप चेक करना चाहें so you can understand that, लेकिन फिल्ट लॉन्ग ऑलरेडी आपको एक आइडिया दे देती है। अब अगर हम वापस जाए ना लॉन्ग रीड क्यूसी के ऊपर, या अपनी जो जीनोमिक गाइड थी ये वाली जीनोमिक गाइड के अंदर शैलो, और मैं यहाँ पे अगर लिखूं शैलो, ये वाली तीन रीड डेप्थ्स बताई हुई थी। अगर आपकी शैलो है इसका मतलब जीरो से फिफ्टी एक्स रीड डेप्थ है आपकी। अगर आपकी रीड डेप्थ फिफ्टी से हंड्रेड एक्स है तो वो मीडियम है, अगर वो हंड्रेड से भी ज्यादा है दैट इज डीप। तो उन्होंने बोला था अगर आपके पास शॉर्ट रीड की डीप है और लॉन्ग रीड की शैलो है, so you can go to seventeen. Seventeen क्या है, unicycler की hybrid assembly. अगर आपके पास लॉन्ग रीड जो है वो डीप है, यानी कि बहुत, मतलब डीप से मुराद हंड्रेड एक्स से भी ज्यादा है, which is not in our case, then you can go towards eighteen which is tricycler, या आप ये लगा सकते हैं ये वाली जो असेंबलीज हैं, long read first assembly which use tricycler first and then polypolish. फिर तीसरी चीज उन्होंने ये बताई है, अगर आपके पास neither your short read nor link sets are deep, then go to nineteen which is shallow read depth. और इसके अंदर आप शॉर्ट रीड पहले unicycler से करते हैं, फिर लॉन्ग रीड करते हैं आप ट्राईसाइक्लर से, which is also another case. Usually हमारे केस में ये होगा कि हम unicycler hybrid assembly पे जा सकते हैं, which is short read deep and long read shallow या मीडियम, तो हम इस पे मूव कर सकते हैं। इसी वजह से unicycler की hybrid assembly हम यूज करेंगे, दैट्स द मेन रीजन। ये तो मैंने आपको बता दिया लॉन्ग रीड की कवरेज। अब शॉर्ट रीड की कवरेज हम कहाँ से मालूम करते हैं? We can go back to our short reads, और यहाँ पे हमारे पास मल्टी क्यूसी का फोल्डर है, इसकी रिपोर्ट है, इसको ओपन करते हैं, यहाँ पे देखते हैं हमारे पास कितने, अ, बेस पेयर्स बनते हैं। अगर आप गौर करें, आप यहाँ से कॉलम्स को ऐड भी कर सकते हैं, यहाँ पे क्लिक करने के बाद कॉन्फ़िगर कॉलम्स पे, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ, हमारी एवरेज रीड लेंथ कितनी है जी? 149 बेस पेयर्स या 150 बेस पेयर्स होती है, 149 या 151 डजंट चेंज एनीथिंग। तो हमारे पास टोटल नंबर ऑफ रीड्स कितने हैं यहाँ पे, अगर आप गौर करें तो ये हमारे पास टोटल नंबर ऑफ रीड्स हैं यहाँ पे, ये आ रहे हैं जनाब 1500 के के करीब। अगर आफ्टर का लगाएं तो ये 1400 के, यानी कि 1.4 million, which you can see here as well. 1.4 million reads हैं। If you multiply this thing with 150, तो ये टोटल रीड डेप्थ आपके पास आ सकती है। तो हमारे पास 1.4 multiplies by 150, this is 210 million reads, 210 million. 210 million divided by 5 is, you can find out your read depth of short reads. ठीक है, तो ये यूजुअली 50x के करीब भी हो तो इट्स फाइन, 42 40 के करीब हो गई है। ठीक है, अगर यही हम 1.5 को एज इट इज ले जाते तो हमारे पास 150 आती, डिवाइडेड बाय 5 इसको करते तो 45x डेप्थ आती। तो हमारे पास 45x डेप्थ, 42x डेप्थ इसकी निकलती है। समझ रहे हैं ना बात कैसे निकल रही है ये रीड डेप्थ? ठीक हो गया। तो ये दो स्टेप हमारे हो चुके हैं। मैं यहाँ से रीड डेप्थ को यहाँ से ऐसे रिमूव कर देता हूँ, दैट वुड बी ग्रेट। अब हम क्या करेंगे, हमारे पास clean short and long reads आ गए। हमारा तीसरा स्टेप क्या होना चाहिए? Hybrid assembly डायरेक्टली। क्या ख्याल है? Number 3, unicycler hybrid assembly. और believe me it takes a lot of time. आपको शायद पता है कि hybrid assembly को बनाने के लिए कम से कम आधा पौना घंटा या एक घंटा लगता है। सो वी विल सी कि हमने किस तरीके से unicycler को यूज करके अपनी hybrid assembly को बनाना है। ऑब्वियसली पहले हम अपना एक्टिवेट करेंगे इन्वायरमेंट। तो इसको मैं कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करता हूँ कि इस इन्वायरमेंट के ऊपर जाओ, एंड देन हमने अब वो स्क्रिप्ट लेके आना है unicycler का, which we can see from there. ये जीडीटी भी है, प्लस प्लस मैंने आपको बता दिया था, पास भी हो गया, मैंने प्लॉट कर लिया, मल्टी क्यूसी कर लिया, मैं सिर्फ फजूल चीज़ें रिमूव कर रहा हूँ। तो ये उन्होंने यूज़ किया है ना एक स्क्रिप्ट जो पेपर वाले हैं hybrid assembly का। तो मैं इसे कॉपी करता हूँ, यहाँ पे करता हूँ पेस्ट। क्योंकि हमारे पास एक hybrid assembly है तो इसका मतलब होता है लाइन ब्रेक करना, मतलब सेम लाइन ऑफ कोड है लेकिन ये ब्रेक होके आ रही है, ठीक है, ताकि आप ज्यादा चीजें एक ही जगह पे लिख सकें। तो आप इस तरीके से भी कोड को बना सकते हैं। शॉर्ट वन रीड आपने देना है, फिर शॉर्ट टू रीड देना है, फिर आपने लॉन्ग रीड देना है, फिर उसको आउटपुट देना है कि कहाँ पे आपकी असेंबली जाए। नंबर ऑफ थ्रेड्स आपने बताने हैं, वर्बोसिटी और बाकी चीजें आप अगर नॉर्मल भी रहने दें इट्स फाइन। नॉर्मल का क्या मतलब है, अगर आप अपनी unicycler की असेंबली पे जाएं ना, If I know correctly I have already open या हियर. तो अगर आप नॉर्मल की बजाय कंजर्वेटिव या बोल्ड रखते हैं तो आपके पास डिफरेंट चीज़ें यहाँ पे आ जाती हैं। फॉर एग्जांपल ये इस तरीके से आप मूड डिफ़ॉल्ट जो है नॉर्मल होता है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि आपके पास ब्रिज क्वालिटी और बाकी जो स्ट्रिंजेंट क्राइटेरिया वो बिल्कुल मीडियम रहता है, आप ज़्यादा चीज़ें छोड़ नहीं रहे गलती की वजह से, या बहुत कम भी नहीं रख रहे। बोल्ड का मतलब है जिस तरीके से भी पॉसिबल है आपका पूरे का पूरा लॉन्ग रीड मर्ज हो जाए, क्योंकि हमने लॉन्ग और शॉर्ट रीड्स को मिला के असेंबली बनानी है, तो वो गैप्स जो आते हैं ना लॉन्ग रीड के अंदर उनको मर्ज करना होता है। तो उसके लिए तीन तरीकाकार हैं, वो यूज कर सकते हैं, वो यूज नॉर्मल, फिर कंजर्वेटिव भी कर सकते हैं और हाइब्रिड भी। तो क्वालिटी जो है आपकी सबसे बेस्ट आती है यहाँ पे, लेकिन आप वहाँ पे सिर्फ ब्रिज क्वालिटी थ्रेशोल्ड ही बता सकते हैं, आपके पास शॉर्ट रीड ब्रिजेज नहीं यूज होते। यहाँ पे शॉर्ट रीड के ब्रिज भी यूज होते हैं और लॉन्ग के भी, तो नॉर्मल मेरे ख्याल से बेस्ट रहेगा। बेसिकली ये असेंबली के टेक्निक है, अगर आपने जीनोमिक गाइड पढ़ी है या unicycler की ये वाली गाइड पढ़ी है तो आपको पता होगा। तो अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे शॉर्ट रीड का पाथ और लॉन्ग रीड का सिंगल पाथ हम दे सकते हैं, otherwise it's always better to use this in a for loop. तो सेम मैं वही काम करूंगा, यहाँ पे आके इसको बोलूंगा make a for loop for this. Obviously आप खुद भी बना सकते हैं, it's not a big deal, लेकिन टूल्स अगर मौजूद हैं तो आपको इतना खपने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उसको सेटमेंट आप खुद से करें और यहाँ पे बना लें। ले जनाब, ये बन गया आपका, और आपको समझ होनी ज़रूरी है कि ये हो क्या रहा है, दैट्स द मेन पार्ट। मैं इसको बिल्कुल नीचे कर देता हूँ और यहाँ पे इसको सेव करता हूँ। अब हमारा for directory in reads, in reads नहीं है हमारा, हमारा जो फोल्डर है जहाँ पे हमारे रीड्स पड़े हुए हैं वो डिफरेंट है, ठीक है। तो वो कह रहे हैं कि नहीं रीड्स के अंदर जाओ, वहां पे आपके पास जिसकी ये नाम है उसको ऐसे रख लो, जिसका ये नाम है उसको ऐसे रख लो, but we have long reads and short read folders separately. ऐसे ही है, सेपरेट फोल्डर्स है ना, तो हम यहाँ पे इसको बता सकते हैं we have separate long and short reads folder, तो ये ऑटोमेटिकली ऑप्टिमाइज कर देगी। लेट्स सी, मैं इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे मैं इसको पेस्ट करता हूँ। अगर मुझे ना पता होता कि ये चीज़ ऐसे चलती है, so it was kind of you know कि कोई चीज़ समझ ही नहीं आ रही। तो लॉन्ग रीड के लिए हमें लॉन्ग रीड के फोल्डर में जाना पड़ेगा जहाँ पे हमने अपनी लॉन्ग रीड्स की फाइल सेव की है। I can take that from here. यहाँ से ये हमारा फोल्डर है और उसके अंदर जो फाइल्स हैं हमारी पड़ी हुई वो इस तरीके से पड़ी हैं। सो I can directly से कि जनाब ये इस फोल्डर के अंदर सारी फाइल्स हैं लॉन्ग रीड की, क्लीन लॉन्ग रीड्स। फिर get the path to the long reads file जो है हमारी dot fast Q dot G Z. हम इसको चेक भी कर सकते हैं। Again it's stuck, just give me one second.
हम उस फोल्डर के जाके अंदर चेक करेंगे fast Q dot G G है या फास्ट क्यू फाइल है। So we need to wait a minute. Okay, meanwhile आप मुझे ये बता सकते हैं कि अभी तक जो हमने किया है ये तरीकाकार आपने पहले बनाया या नहीं बनाया? मतलब पहले आपको इस तरीक़ेकार का पता था या नहीं पता था? अगर पता था तो क्या आपने इम्प्लीमेंट किया एक ही स्क्रिप्ट में सारा कुछ लिख के? इसको हम बेसिकली पाइपलाइन बोलते हैं। अगर नहीं बनाया तो इस चीज़ को फॉलो करेंगे तो आपको मज़ा भी आएगा काम करने का। और बिलीव मी, जब बंदा इस तरह के काम कर रहा होता है तो इट्स ऑलवेज बेटर कि आपको सारी चीज़ें समझ आ रही हों। क्लीन लॉन्ग रीड्स के अंदर ये देखें फास्ट क्यू डॉट जी जी के नाम से फाइल, ठीक है, और साथ में अंडरस्कोर फिल्टर भी है, अंडरस्कोर फिल्टर्ड भी है। क्यों फिल्टर्ड है आप ज़रा गौर कीजिएगा। हमने पिछले स्क्रिप्ट में यहाँ पे जब हमने फाइल को सेव किया था ना आउटपुट के अंदर, अगर आप गौर करें तो हमने यहाँ पे बेस नेम के साथ अंडरस्कोर फिल्टर्ड लगाया था, दिस वन। मैं यहीं से कॉपी करूंगा इसे ताकि मुझे एग्जैक्ट पता हो कि मेरे पूरे स्क्रिप्ट की पिछले की आउटपुट यहाँ पे इनपुट कैसे बनेगी। So this is how you do it, ठीक है। अब मेरे पास आता है शॉर्ट रीड। शॉर्ट रीड्स कहाँ पे हैं? डॉट शॉर्ट रीड्स और उसके अंदर शॉर्ट रीड पड़े हैं, बल्कि नहीं, हमने क्योंकि उसको भी क्लीन करके एक सेपरेट फाइल में रखा था। बाय द वे मैं इसको ओपन कर लेता हूँ ताकि मेरे पास स्क्रिप्ट बनाने में आसानी हो। वही मैंने कमेंट आउट कर दिया, इसे कमेंट इन कर दिया, सॉरी। अब अब ये सारे स्क्रिप्ट अंदर आ गए। सो, मेरे जो फाइल्स हैं वो सारे के सारी इस फोल्डर में पड़ी हैं क्लीन रीड्स के अंदर। I will put that file name here, ये आ गए जी क्लीन शॉर्ट रीड्स, और मैं एग्जैक्टली उसी तरीके से पेस्ट करूंगा जैसे पीछे पहले पेस्ट हुआ पड़ा है, ठीक है। ये नहीं है कि मैं स्टेरिक खा जाऊं या कोई बेस डायरेक्टरी या कुछ और खा जाऊं। यहाँ से get the get the path to the short read files, ये आपके शॉर्ट रीड्स के फाइल हैं, ठीक है। Underscore one dot fast Q underscore two dot fast Q. हम जाके चेक भी कर लेते हैं कि ऐसे ही है हमारी शॉर्ट रीड्स या नहीं। Short reads, clean short reads, ये जनाब underscore one fast Q G G underscore two fast Q dot G G, so it's fine. By the way ये दो फाइल्स आपकी फास्ट भी ऑटोमेटिकली आपको रिपोर्ट्स भी बना के देती है वो फाइल। ओके, अब यहाँ से हमने शॉर्ट रीड फाइल ले ली विच इज शॉर्ट वन, यहाँ पे शॉर्ट टू यहाँ पे हमने ले ली, लॉन्ग रीड ये लॉन्ग रीड आ गई यहाँ से, ठीक है। आउट हमने असेंबली कहाँ पे डालनी है, असेंबलीज के फोल्डर के अंदर। सो, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहीं पे शॉर्ट रीड्स और hybrid असेंबली, यहाँ पे असेंबलीज के पास मैं यहाँ पे एक नया फोल्डर बना के, मतलब ये कि इसको एक्टिवेट करने के बाद M K D I R minus P dot slash S नहीं, इसको मैं बोलता हूँ।
unicycler assemblies, ठीक है। इसका एक फोल्डर बनाऊंगा और इस फोल्डर के अंदर मैं सेव करूंगा अपनी असेंबलीज को। समझ आई बात की? और हर एक की डायरेक्टरी सेपरेट बनेगी। एंड देन थ्रेड्स जितने हमारे हैं वो सारे यूज कर लो। वर्बोसिटी इतनी, mini fast length 100, mod normal, जो हमारे पास एक स्क्रिप्ट आया we made that one and at the end we will run this. अब हमारे पास जो ये चीजें हैं इनको मैं रिमूव कर देता हूँ क्योंकि ऑलरेडी हमने उसके ऊपर, मिनट, क्योंकि हमने ऑलरेडी इसके ऊपर ये काम कर लिया हुआ है। So I will just close this one. अब यहाँ से Mamba deactivate at the end हमने चलाना है, तो मैं ये भी चलाता हूँ। मैं बाकी सारी फाइल्स यहाँ तक इसे बंद कर देता हूँ। बैश पहले लिखा हुआ है। So now I will run this assembler, और obviously it takes somehow 1 hour और 2 hours to assemble the folder, right जी। ये अब मैंने इतना चलाना है बस, ठीक है। लेट्स रन दिस और होपफुली ये काम करेगा। अगर नहीं करेगा देन वी विल सी क्या एरर है। बिस्मिल्लाह, यस, पहली एरर, नो सच फाइल और डायरेक्टरी। वो कहता है कि dot fast Q dot G G dot underscore filter dot fast Q dot G G ये फाइल नहीं है। Let's see, we go to the short reads, clean reads, यहाँ पे ये फाइल पड़ी है और हमने कौन सी दी है? Okay, sort directory reads, error क्या आई है, वी सी दैट माम्बा इनिट की खैर है, short reads, clean short reads dot fast Q dot G G underscore filter, no such file और directory. S R R one zero one nine nine five three, short reads के बाद ये डायरेक्टरी नहीं है। Okay, let me see error क्या है हमारे। Find short directory minus name dollar sign fast Q dot G Z. Yes, that's the issue. I'm hoping कि यही इशू हो, कोई और बड़ा इशू ना हो। We will see that. फिर वही इशू है, अंडरस्कोर फिल्टर्ड। हमने क्लीन शॉर्ट रीड्स के अंदर तो फिल्टर्ड की फॉर्म ही नहीं लगाई ना, तो ये हमारे पास लॉन्ग का है, short read, short read name, base name, directory. अगर हम इसको इस तरीके से करें तो let's see, wait a minute, now I know what's the issue.
Hopefully I know, let me see. ये ऐसे नाम आ रहे हैं जनाब, और शॉर्ट रीड का इस तरीके से आ रहा है, लॉन्ग रीड का किस तरीके से आ रहा है, क्लीन लॉन्ग रीड्स, यस। ये देखा हमारे पास ये जो नाम आ रहे हैं ना, इसको हमने रीनेम करना है। पहले इसको सेम उसी चीज के साथ रीनेम करना है जैसा आपका लॉन्ग रीड का फाइल नेम है। तो मैं इसको फिल्टर्ड के बजाय ये इस तरीके से रखता हूँ, ठीक है, dot fastq dot G G, same वैसा ही नेम हो जैसा हमारा शॉर्ट रीड का है। मैं दूसरा फोल्डर सेपरेटली ओपन कर लेता हूँ ताकि just to show you the difference. ये मेरे पास पहले भी गलती आई थी, so I spend a lot of time, now I know. ये देखें, ये जो इसका नाम है वही सेम हमारे पास नेम्स होने चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास आ रहा है 511, 511 2, यहाँ पे आ रहा है 513। वी विल सी कि ये चलता है कि नहीं चलता, otherwise we will find another way. तो इसको भी fastq dot G जी कर लेते हैं। यहाँ पे इसको मैं सेव करता हूँ, लेट्स सी क्यों नहीं चल रहा, बात देखिएगा। ये कह रहा है 513 के शॉर्ट रीड नहीं मिल रहे, समझ आई बात की। और अगर हम फोल्डर्स में जाएं, 513 लॉन्ग रीड का नाम है और ऑब्वियसली सेम नाम होना चाहिए ना शॉर्ट रीड का भी। तो अगर इसको 511 की बजाय, इसको 513 की बजाय इसको 511 कर दें तो होपफुली इट विल वर्क कि नहीं, समझ रहे हैं बात को। अब मैं चलाता हूं इसे, लेट्स सी, मैं इसको सेव करता हूं, hopefully it will work now. Still it's not working. 511 fastq, no such file or directory. Let me see another time. Uh, clean reads, ये है हमारे लॉन्ग रीड्स, ये है हमारे शॉर्ट रीड। दो शॉर्ट रीड है, ग्यारह दो fastq dot G G dot fastq dot G G. Let's see, short read. एक काम करते हैं, यहाँ पे इसको पूरा स्क्रिप्ट देख के देखते हैं ये क्या हमें सजेशन देते हैं कि as far as I know कि ये नाम जो है ये सेम होने चाहिए थे। fastq G Z underscore this one change तो नहीं की इसने। आई सी, पहली लाइन वैसे ही है, दूसरी भी वैसे ही है, तीसरे पे डायरेक्टरी आ गई है, चौथे पे काम है, पांचवें पे short two short six, else equal short directory is not, if else लगा दिया इन्होंने। Let's try this one. मैं इसको रिमूव नहीं करता, कमेंट आउट कर देता हूँ ताकि हमारे पास सेव रहे। ओके, अगेन स्टक। जो प्रॉब्लम आ रही है ना स्क्रिप्ट के अंदर वो ये है कि वो लॉन्ग रीड की डायरेक्टरी रीड कर रहा है और उसी के अंदर अज्यूम कर रहा है कि शॉर्ट रीड्स प्रेजेंट है। So that is the issue. Assembly bash short read directory not found long read, yes you see वो उसी के अंदर उसको एक्सपेक्ट कर रहा है शॉर्ट रीड को। तो अगर मैं यहाँ से ये वाला फोल्डर जो है इसे डिलीट कर दूं यहाँ पे एंड देन इसको मैं ऐसे कर दूं। So what we can do for directory in long reads, clean long reads, इसका लॉन्ग रीड आ जाएगा and then get the corresponding short read directory.
तो dot reads base directory dot short names clean short reads. Okay. हमारे पास यहाँ पे लॉन्ग रीड ठीक आ रही है, शॉर्ट रीड जो है ये कंसिडर कर रहा है कि लॉन्ग रीड की डायरेक्टरी के अंदर है, और फिर वहाँ से वो ये भी कंसिडर कर रहा है कि शॉर्ट रीड का सेपरेट फोल्डर है, और हर फोल्डर को यहाँ पे हम कंसिडर कर रहे हैं, बट इट्स रॉन्ग। और अगर मैं यहाँ पे एक और काम करूँ और वो काम हो कि ये वाला हमारा unicycler का स्क्रिप्ट है, कॉपी, इसको मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, इसको मैं रिमूव करता हूँ, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ लॉन्ग रीड्स नहीं, long directory is equal to that one, short directory is equal to that one. तो यहाँ से हम लेते हैं अपनी लॉन्ग रीड की डायरेक्टरी, फिल्ट लॉन्ग के बाद हमारे पास ये थी जी लॉन्ग रीड की directory, copy, this is again stuck, shouldn't do like that. Shortcut की उसकी कंट्रोल फॉरवर्ड स्लैश है, कमेंट आउट और कमेंट इन की। मेरा ना सिस्टम बार बार स्टक हो रहा है, just give me one second. नहीं मुश्किल नहीं है, ये असल में ना डायरेक्टरी पाथ्स का रोल है। ये मैंने लॉन्ग रीड का लगा दिया है, मैं आपको अभी दिखाता हूँ। ये लॉन्ग रीड्स हैं जी मेरे यहाँ पे पड़े हुए, और जो शॉर्ट रीड्स हैं वो हैं जी हमारे पड़े हुए क्लीन शॉर्ट रीड्स there. ये मैंने दोनों के पाथ दे दिए।
ठीक है, अब मैं यहाँ पे जाता हूँ, These are my paths. Here is the main script. Again वही फिल्म चला के दे रहा है। चले हम देखते हैं अगर ये चलेगा ठीक है, otherwise we will go in another way. इस सभी को पॉइंट आउट करता हूँ। ये हमारे पास आ गया जनाब for directory, long directory is this one, short read. Let's see if it works now, or otherwise we will see another way. Short read directory in that one not found. तो हम एक और काम करते हैं, असेंबली को पहले रन करते हैं एक को, फिर इसका मैं स्क्रिप्ट बनाता हूँ। सो, सबसे पहले हम शॉर्ट रीड का पहला वाली फाइल देते हैं यहाँ पे, तो उसके लिए सिंपली हम पाथ का फाइल नेम ले लेते हैं शॉर्ट रीड का, क्लीन के अंदर जाके ये वाली पहली फाइल है, प्रॉपर्टीज, और ये इसका पाथ यहाँ पे होता है, कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं, और इतना लंबा पेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। We can also do something like this. ये हमारे पास शॉर्ट रीड आ गया, फॉरवर्ड स्लैश, और एग्जैक्ट उसका नाम जो है हम ले लेते हैं पहले, कॉपी पेस्ट, ये हमारा शॉर्ट रीड वन हो गया। कॉपी करता हूँ यहाँ पे इसको शॉर्ट रीड टू को पेस्ट कर देता हूँ, और फिर लॉन्ग रीड की बारी आती है। लॉन्ग रीड के लिए यहाँ पे ये वाली फाइल पड़ी हुई है जिसको हमने ऑलरेडी बना लिया था, कॉपी करते हैं इसको एंड यहाँ पे पेस्ट करते हैं, पाथ उसका ये था दिस वन, यहाँ पे पेस्ट करते हैं, ये आ गया। आउटपुट डायरेक्टरी हमारी होगी unicycler असेंबली की, जो यहाँ पे आ गई है। That's how to number of threads ये आ गया, वर्बोसिटी आ गई, mini FASTA and so on and so forth. Hopefully now it will work. Obviously it should work, otherwise we will see कि क्या मसला है। मैंने ऊपर वाले सारे बंद कर दिए। Let's see again, command not found, unicycler की command not found, unicycler minus h, okay, uni oh mamba activate, यहाँ पे हमने लिखा तो हुआ था unicycler को एक्टिवेट करना है। Now it's working obviously, अभी काम करना ही करना है इसने। सो, हम वेट करते हैं जब तक ये असेंबली बनाता है और फिर इसके ऊपर हम इसका फॉर लूप जनरेट करते हैं। मैं ये वाला स्क्रिप्ट आपको फॉर लूप का भेजता हूँ, आप ट्राई कर सकते हैं मल्टीपल फाइल्स पे ये वाला स्क्रिप्ट चलाने के लिए। मैं ये आपको टेलीग्राम में भेजता हूँ, इसका फॉर लूप बनाइएगा। पाथ्स भी मैंने भेज दिए। चलें एक छोटे से प्रैक्टिस हो जाएगी हम सभी की। मीनवाइल मैं भी इस पे काम कर रहा हूँ ऑब्वियसली। और आप देख सकते हैं कि ये असेंबली करते वक्त अगर आप वर्बोस बिल्कुल क्वाइट कर देते हैं so it will be quiet as well, लेकिन हमने इसे चलने दिया तो ये प्रोग्रामिंग आपके सामने आती जाएगी and it will be working fine. और एक आप और काम कर सकते हैं, नॉन करेक्ट भी कर सकते हैं, तो उससे आपका टाइम बचेगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक भी हम करते हैं, देन आगे मूव करते हैं। मैं यहाँ से स्क्रीन को स्टॉप करता हूँ, रिकॉर्डिंग को रोक देता हूँ।